राजे सभा सांसा जोतिरादी सिंधिया दो दिरसी दोरे पर गौारियर पहुंचे जहां उन्होंने बड़ा बयान देते हुए कहा कि अवैद उत्खनन के खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी मुख्यमंती बदलने को लेकर उनने कहा कि शिवरासिंग अच्छा कारे कर रहे हैं वेही मध्यबदेश के मुख्या रहेंगे जोतिरादी सिंधिया ने कहा कि अवैद उत्खनन के खिलाफ उनका जंडा बुलंद था और बुलंद रहेगा मुरैना में प्रशासन पर माफिया के हमले पर सिंधिया ने कहा कि इसमें जाच के साथ सक्त कारवाई की जाएगी अगर जरूरत पड़ी तो मुख्यमंती शिवरासिंग चौहान से भी बात करेंगे इस दोरान सिंधिया ने तीसरी वेब के खत्रे से निपटने के लिए लोगों और राजनेतिक दलों से एक साथ मिलकर लणने की अपील की सिंधिया ने कहा कि मेरी सियन साहब से कोरोना को लेकर विस्ति चर्चा हुई है दूसरे वेब पर कावुपा लिया गया है लेकिन जंग अभी भी जारी है इसका हर्टी का करण ही है सिंधिया ने अपनी तरब से गौालियर चंबल के सभी जीलों के लिए छे एम्बूलेंस देने की बात रही नेतर्त परिवाटन को लेकर उन्होंने कहा कि शिवराज सिंग मध्यबदेश सरकार के मुखिया है और 16 महीने में बहुत अच्छा काम किया है नेतर तो परिवर्तन की बात कहां से चल रही है पता नहीं है भाश्पा में शामिल हुए जतिन प्रसाद को लेकर उन्होंने कहा कि हमने साथ में काम किया है राजनेतिक संबन्द भी दुबारा से जो गए है जल से जल तैकिकात होगी क्योंकि आवेद उत्खनन के खिलाफ मेरा जंडा सदेव बरकरार रहा है और इसका समाप्ति करना इसमें दो पहलू है जो लोग जिन लोग ने सरकार के साथ मसौदा पे हस्ताक्षर किया है और सरकार को रोयल्टी दे रहे हैं उन लोग की रखवाली भी होनी चाहिए क्योंकि सरकार को उसका पैसा भी मिल रहा है पर जो आवेद उत्खरन कर रहे हैं उनके विरुद सक्त से सक्त करवाई होनी चाहिए अभी दूसरे वेव पर हम लोग ने काबू पाया है लेकिन अभी भी जंग जारी है यह हम ना सोचें की जंग समाफ हुआ है अभी भी हम लोगों को सावधानी परतनी होगी अभी भी हम लोगों को तीसरी वेव की तैयारी करनी होगी और इसका एक ही हल है अंत में और वो हल है टीका करण तो मैं आपसे भी निवेदन करना हो चाहता हूँ कि इतने चैनल्स यहाँ हैं आपके चैनल्स के द्वारा भी टीका करण का उत्सावरधन करें सभी को एक उर्जा प्रदान करें कि टीका ही एक मात्र अस्त्र है और शस्त्र है इस वाइरस के विरुत बड़ी विस्तु चर्चा कोविट पे भी हमारी हुई है और कल का कारिक्रम भी है जहां पाँच या छे एम्बिलन्स मैं अपने तरफ से भी दे रहा हूँ मद्यप्रदेश सरकार के मुख्या शिवराज सिंग चोहान जी है उनके नेतित्व में फिछले 16 महीनों में जिस तरीके से इस कठिन परिस्तित्यों में सरकार ने इतना बहतरीन परफॉर्मेंस दिया है मैं उनको धन्यवाद अरपित करना चाहता हूँ बढ़ाई नेक नेक नहीं केवल लेकिन धन्यवाद अरपित करना चाहता हूँ कि उनके नेतित्व में ये सब संबह वो पाया है जितन प्रसाद जी के बारे में मैंने बहुत कुछ कल कहा है वोपाल में मेरे साथ मेरे सायोगी के रूप में मेरे सायोगी मंतरी के रूप में मेरे चोटे बाए के रूप में हम दोनोंने साथ में काम किया है उनका मैंने स्वागत कल किया मुझे बड़ी खुशी हुई कि एक पारिवारिक संबंद उनके साथ था ही लेकिन एक राजनितिक संबंद भी उनके साथ अब दुबारा जुड़ चुका है संबंद इस अब दुबारा जुड़ ज़ाएं आपके हट आपके हाथ आप देख रहे हैं दखल न्यूल